मोदी सरकार में मंत्राले का बंटवारा हो गया आखे और 71 मंत्रियों ने अपने दफ्तर जाकर जिम्मेदारी संभाल लिए यहाँ पर मोदी के मंत्री 100 दिन के तार्गेट पर लगे हुए हैं और विपक्ष किसी और तार्गेट पर है क्योंकि मंत्राले का बंटवारा विपक मोधी थ्री पॉइंटों का अधिकारिक तोर पर कांग काज शुरू हो चुका है कल देश शाम मंत्रालियों का बटवारा हुआ और आज 71 मंत्रियों ने अपने अपने दफ्तर जाकर जिव्वेदारी ले लिए यहां सरकार अपने काम पर लगी और वहां विपक्ष अपने काम पर मंत्रालिय का बटवारा विपक्ष को पसंद मनी आया उन्हें बीजेपी के घटक दलों की अचानक चिंता सताने लगी और इसलिए हमलों और तंज का दोर तेज हो गया जो विहार के वज़से आप प्रधान मंत्री बने और मंत्राले जब बिहार के लोगों को दिया गया तो कही ना कहीं से जुन जुन ना जुन थमाया गए। दरसल नतीजे आने के बाद से ही मन चाहे विभाग के लिए जेडियू और टीडिपी बीजेपी पर दबाव बना रही थी दोनों ही पार्टियां एहम मंत्राले चाहती थी लेकिन ऐसा नहीं हुआ किंग मेकर बनकर उभरे इन पार्टियों को मुह मांगे मंत्राले न देकर बीजेपी ने विपक्ष को एक तरह से ये संदेश दे दिया है कि उसके लिए गठबंदन जरूरी खले ही है मजबूरी नहीं लेकिन जो मंत्राले सहयोग्यों को मिले हैं उसे भी कमतन नहीं आका जा सकता जेडियो को पंचायती राज और पशुपालन मंत्राले के साथ गिर्शी और किसान कल्यान राज्ये मंत्राले मिला टीडिपी को नागरिक उड्यन मंत्राले के साथ ग्रामिन विकास और संचार मंत्राले मिला LGP को Food Processing मंत्रा ले मिला हम यानि जीतन राम माजी को MSME की जिम्मेदारी मिली RLD से जैन्त को कौशल विकास और शिक्षा राज्य मंत्री बनाया गया अपना दल S को दो विभागों में राज्य मंत्री का जिम्मा मिला यानि बीजेपी ने अपने सहयोगी दलों का पूरा सम्मान किया लेकिन विपक्ष इसे जुनजुना बता रहा है जो लोग ये बाते करते हैं वो कहीं न कहीं अपने दिल को तसली देने की सोच रखते हैं ऐसे में एंडिये गड़बंदन के तमाम सहयोगीों को जो भी जिम्मेदारी दी गए है मुझे लगता है उसको पूरी इमानदारी से निभा कर अपने विभाग की उपलब्दियां जब जनता के सामने हम लोगों के द्वारा रखी जाएंगे तो जो इस उमीद के साथ तंज कसने का प्रियास कर रहे हैं उनको अपने आप जवाब मिलेगा नरीन भाई मोडी जी के प्रती अभार व्यक्त करते हैं और जहां तक चार्ज लेना और विभाग का मामला है हमारा कंसेट बहुत बट्वन से रहा है कि काम कोई छोटा नहीं होता है काम ही पुजा होती है और जब विभाग मिला कली फाफ हमने खोला तो माइक्रो और अस्मॉल और मेडियम इनलेस्टिस के बारे में देखा तो मन में बात खुश हुई कि यहाँ ठीक है विभाग है अच्छा है देखेंगे लेकिन विपक्ष शायद कुछ और संभावनाओं पर काम कर रहा है क्योंकि हैरानी इस बात की है जब बीजेपी को अकेले 240 सीटे आई तब भी सवाल उठे और सहयोग्यों के सहारे सरकार चलाने की बात हुई और अब जब बीजेपी ने कडवन्दन साथ्यों की भागीदारी की हिस्तेदारी बाती तब भी सवाल हो रहे है यूरो रिपोर्ट यूजेटी अमीठी और राइबरेली के साथ यूपी में बदले हाथ के हलात से राहूल गांधी और प्रियंका गांधी काफी जोश में है जोश इसलिए क्योंकि अमीठी में कॉंग्रिस की वापसी और राइबरेली में राहूल गांधी ने सोनिया गांधी की प्रतिष्ठाबर करा रखी ऐसे में चुनाव परियुनाम के बाद भाई वेहन का पहला राइबरेली का दौरा काफी चर्चा में है और चर्चा इस बात की भी उने लगी जब राहूल गांधी ने कहा प्रियंका अगर चुनाव लड़ती तो मोदी हार जाते उत्तर प्रदेश में जब हाथ के हालात बदले विछड़े कॉंग्रेसी जब साथ आए तो चुनाव परियुनाम का जोश राहूल और प्रियंका के चेहरे पर चलकने लगा कि यहां से अवद से पूरी यूपी में और पूरे देश भर में ये संदेश आप लोगों ने भेजा कि हमें एक समर्पित एक सची एक साफ राजनीती चाहिए अपने देश में पूरा देश आपकी तरफ देख रहा है इस चुनाव में प्रियंका गांधी और राहूल कांधी ने जिस तरह से अमेठी में चुनावी चक्रविहू की रचना की राय बरिली में जिस तरह से दाउं खेला उसने अच्छे अच्छों को सोचने पर मजबूर कर दिया और दोनों भाई बहन की जोड़ी ने ना सिर्फ अमेठी में वापसी की बलकि सोनिया गांधी की पृतिश्था को वख्भू भी बरकरा रखा पहनत की दो दो घंटे सोकर जो मेरी बहन ने राय बरेली में चुनाव में काम किया उसके लिए मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ प्रियंका का और आप सब का एक और एक और आइडिया है मेरे पास वो मैं आपको बाद में बताऊंगा उत्तर प्रदेश के बेहतर चुनावी परिणाम के लिए राहुल गांधी बार बार प्रियंका गांधी को श्रे दे रहे हैं और राय बरेली की धरती से प्रियं मोदी पर सीधा हमला बोल रहे हैं राहुल कांधी ने कहा अगर मेरी बेहन प्रियंका वारा नसी से चुनाव लड़ती तो मोदी थाई लाग वोटों से हार जाते और सिर्फ अयोदिया में नहीं बाहियों और बहनों सिर्फ अयोदिया में नहीं वारा नसी में जान बचा के निकले हैं प्रधान मंत्री और मैं आपको कहता हूँ और बहन से कह रहा हूँ अगर ये लड़ जाती वारा नसी में अगर ये लड़ गई होती तो आज हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री दो तीन लाख वोटों से वारा नसी का चुनाव हार जाती चुनावी परिनाम के बार राहुल गांधी और प्रियंका गांधी का ये पहला राइबरेली दोरा था इस दोरान उन्होंने कार्यकरताओं से अहवान किया कि वो इसी तरह लड़ाई लड़ते रहें और देश की राजनीती के जो प्रमुक मुद्दे हैं उन्हें उठाते रहें लेकिन इस दोरे के बीच सबसे बड़ा सवाल यही है आखिर राहुल कांधी वाइनार्ड और राइबरेली में किसे चुनेंगे क्योंकि दोनों लोग सभा सीट पर उनको जबरदस्त जीत मिली है ऐसे में राइबरेली के आसार ज्यादा है क्योंकि राइबरेली 2004 से सोनिया गांधी की संसदिय सीट रही सोनिया के राज्यसभा जाने की वज़े से सीट खाली हुई सोनिया गांधी के कहने पर राहुल ने राइबरेली को चुना राहुल कांधी राइबरेली सीट अपने पास बरकरार रखेंगे वाइनाड से प्रियंका या लोकल नेता को मौका संभाव वहीं दूसरी तरफ यूपी कॉंग्रेस की पॉलिटिकल अफेर्स कमेटी की बैठक में प्रस्ताव पास किया गया है कि राहुल कांधी को राइबरेली सीट से ही अपनी सदस्यता बरकरार रखनी चाहिए यानि राहुल कांधी राइबरेली तो प्रियंका गांधी वाई राड में मोर्चा संभाल सकती है और अब एक नज़र डालते हैं क्राइम की दस बड़ी खबरों पर पुशांबी में आईसोजी और बदमाशों के बीच मुटबेड कोई बदमाश के पैर में गोली लगी बदमाश पर दाउच है कई अपराधिक मांदे गाजियबाद में सर्राफा कारुबारी से लूट की वारदात माइक सवार बदमाशों हुआ लुट कर अन्जाम लिया अधेर कि हथका का खुलासा किया पत्नी निकली हत्यानर्ट पुलिस ने आरोपी पत्नी और हत्या में शामिल दो बदमाशों को गिरफटार किया हर्दोई के बिलग्राब में बच्चे के अफ़ण का पुलिस ने खुलासा किया दो अरूपियों को किया गिरफ्तार वारदात में इस्तेमाल कार बराब ललित्पुर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुद्बेड पुलिस ने दो बदमाशों को गिरफतार किया लूग की वारदात में फरार चल रहे थे ग्रेटर नोड़ा में अवैद कब्जा के खिलाफ बुल्डोजर अक्शन अथारिटी ने 124 करोड की जमीन को कब्जा मुक्त कराया बुलंद शहर पुलिस की फर्जी एसोजी टीम से मुठबेड पुलिस ने फर्जी एसोजी टीम के तीम सवेसे को गिरफतार किया दो तमंच और कार्थूस बरामत रामपुर पुलिस और गोतसकरों के बीच मुटबेड हुई पुलिस की जवाबी कारवाई में गायल शातिर गोतसकर, पहीम गिरफतार, तमंचा, कार्तूस और बाइक बरामत बाइदा में पती-पतनी के बीच मामुली विवाद में मारपीट, नाराज पती ने पतनी पर कुलहाडी से हमला किया, महिला को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ति कराया गया हापडवी जीसीबी से टोल प्लाजा पर तोड़ फोर की आरूपी को पुलिस ने गिरफतार किया, जीसीबी ज्राइवर पर कई लोगों को चलने का प्रयास करने का आरूप, पुलिस की चीम पर भी जीसीबी चलाने की कोशिश